हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का आशीष सिंह लेक्चर्स की इस लेटेस्ट लाइव स्ट्रीम में। और ये लाइव स्ट्रीम इसलिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है क्योंकि ये सेशन 22-23 की पहली क्लास है और हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं फिजिक्स, ट्वेल्थ फिजिक्स। और स्टार्ट हमेशा इलेक्ट्रोस्टैटिक्स से ही होता है, इस बार भी इलेक्ट्रोस्टैटिक्स से होगा, अंदाज थोड़ा अलग होगा, एक्सपेरिमेंट क्लास के बीच में हो रहे होंगे और लाइव एक्सपेरिमेंट की हेल्प से हम लोग टॉपिक्स को बहुत अच्छे से समझ रहे होंगे। तो स्वागत है आप सभी का। फटाफट से अपने आप को कनेक्ट कर लीजिए जल्दी से, और किसी को कोई भी कंफ्यूजन हो तो आप कमेंट कर सकते हैं किसी भी प्रकार का। और सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि आज क्योंकि इस पूरे सेशन की पहली क्लास है तो स्टार्टिंग में थोड़ी बहुत बातचीत हम लोग फिजिक्स को लेकर के करेंगे कि इस साल की फिजिक्स अर्थात क्लास ट्वेल्थ की फिजिक्स और क्लास इलेवेंथ की फिजिक्स में क्या बेसिक डिफरेंस है, और उसके बाद हम हमारे सेशन को स्टार्ट कर लेंगे। तो स्वागत है आप सभी का बहुत बहुत, और निकालिए अपनी कॉपी पेन और स्टार्ट करते हैं। चलिए, ओके, देखिए जो आपकी फिजिक्स है बेसिकली इस साल की फिजिक्स में सबसे इंपॉर्टेंट फर्स्ट बुक जो है, पूरी की पूरी फर्स्ट बुक बेस्ड है चार्ज के ऊपर, और उसी चार्ज के फंडामेंटल को हम आज की क्लास में डिस्कस कर रहे हैं। तो अगर मैं ये बात बोल रहा हूं कि पूरी की पूरी फिजिक्स ही आपकी फर्स्ट बुक कंप्लीट जो फर्स्ट बुक है वो पूरी तरह से बेस्ड ही चार्ज के ऊपर है, जो फर्स्ट बुक है वो बेस्ड ही आवेश के ऊपर है, तो इस बात का वजन कितना होगा कि आज की क्लास कितनी इंपॉर्टेंट होने वाली है। सही बात है ना? चलिए शुरू करते हैं। चार्ज अर्थात आवेश से हम आज की क्लास को डायरेक्टली स्टार्ट करते हैं। चैप्टर्स आगे आते जाएंगे, आपको आइडिया होता जाएगा। चैप्टर नंबर वन और चैप्टर नंबर टू क्लास ट्वेल्थ की बुक का सबसे पहला चैप्टर और सबसे दूसरा चैप्टर, वो दो चैप्टर्स हैं जिनको हम स्थिर वैद्युतिकी के नाम से जानते हैं। कल आप लोगों ने एक शॉर्ट देखा होगा जो अपलोड किया था मैंने एक्सपेरिमेंट का। उस एक्सपेरिमेंट के शॉर्ट में चार्ज की बात की गई थी, आज उसको डिस्कस करेंगे डिटेल में। स्थिर वैद्युतिकी को इंग्लिश में कहते हैं इलेक्ट्रोस्टैटिक्स। इलेक्ट्रोस्टैटिक्स का मतलब क्या होता है समझिएगा। इलेक्ट्रो शब्द का मतलब चार्ज से होता है, और स्टैटिक्स शब्द का मतलब एट रेस्ट से होता है। मतलब जब आपका आवेश रेस्ट पर होगा, जब आपका आवेश चल नहीं रहा होगा, उस समय उसका अध्ययन करना यह कहलाता है स्थिर वैद्युतिकी। अब देखो, इसमें एक मजेदार बात बताता हूं आपको। दिमाग में कंसेप्ट आता है, जब ये चैप्टर आप आगे पढ़ोगे ना तो उसमें ऐसा आएगा कि इतना आवेश इस वस्तु से उठ करके उस वस्तु पे जा रहा है। ऐसा आता है टॉपिक में कि एक आवेश मान लो इस वस्तु से चार कूलाम का आवेश इस वस्तु पर गया। फिर दिमाग में बात आती है कि सर ने तो कहा था स्थिर वैद्युतिकी का मतलब होता है कि जब आपका आवेश रुका हुआ हो, और इसी चैप्टर में सर एक वस्तु से दूसरी वस्तु पे इलेक्ट्रॉन भेज रहे हैं, आवेश भेज रहे हैं, तो दिमाग में आता है कि यार ये क्या हो रहा है। तो गहराई से शब्दों को पकड़िए। आपका आवेश एक वस्तु से दूसरी वस्तु पर जा रहा है, जाने दो, बट हम उसका अध्ययन तभी करेंगे जब वो दूसरी वस्तु पे पहुंच के रुक जाएगा। समझे? इस चैप्टर में भी ऐसा होगा कि आवेश एक जगह से उठ करके दूसरी जगह जा रहा है, पर रास्ते में हम उसका अध्ययन नहीं करेंगे। तू पहुंच जा अपनी जगह जहां से भी तेरे को आना है। जब आप आकर के बैठ जाओगे, स्टेबल हो जाओगे, और अब हमें लगेगा कि अब आवेश नहीं चल रहा, हम तब उसका अध्ययन करेंगे और तब हम चैप्टर नंबर वन और चैप्टर नंबर टू के कंसेप्ट लगाएंगे। पक्की बात? इसके अंदर दो तरह के चैप्टर आते हैं। एक चैप्टर नंबर वन है आवेश और विद्युत क्षेत्र, और दूसरा चैप्टर है विभव, विभवांतर और संधारित्र। चैप्टर नंबर वन अगर मैं आपको कहूं तो आईआईटी जेई के हिसाब से, नीट के हिसाब से, क्लास ट्वेल्थ के हिसाब से सबसे इंपॉर्टेंट चैप्टर है, सबसे इंपॉर्टेंट चैप्टर। हेडिंग लगाओ, ये तो लिख लिया होगा आपने, हेडिंग लगाओ आवेश फटाफट। ट्वेल्थ फिजिक्स की स्टार्टिंग होने जा रही है। इलेक्ट्रोस्टैटिक आपकी यूनिट का नाम है, चार्ज एंड चार्जिंग मेथड। आज हम कोशिश करेंगे इसको कवर करने की। स्थिर वैद्युतिकी मतलब समझा चुका हूं। इलेक्ट्रोस्टैटिक्स, जब चार्ज का अध्ययन उसकी रुकी हुई अवस्था में किया जाए तो हम उसको आपका इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रोस्टैटिक्स के नाम से जानते हैं। अब आप समझ लो, ये डेफिनेशन को समझना, ये चार्ज की डेफिनेशन है, बहुत इंटरेस्टिंग सी है। आवेश किसी भी वस्तु का, किसी भी पदार्थ का वो गुण है जिससे वो विद्युत और चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न कर सकता है और उस उत्पन्न हुए हुए चुंबकीय क्षेत्र को महसूस भी कर सकता है। ये डेफिनेशन डायरेक्टली समझ में नहीं आती, इसके लिए दिमाग लगाना पड़ता है। देखो, आज हम पृथ्वी पर रहते हैं, हमारे हम हम जैसे बहुत नन्हे मुन्ने बालक इस धरती पर रहते हैं, और हम पृथ्वी पे चिपके हुए इसलिए हैं, हम उड़ इसलिए नहीं रहे हैं क्योंकि पृथ्वी हमारे ऊपर एक बल लगा रही है जिसका नाम है गुरुत्वाकर्षण बल। तो आप इस बात को समझिएगा कि हमारे पास ऐसा क्या है कि पृथ्वी हमारे ऊपर गुरुत्वाकर्षण बल लगाती है। उत्तर है द्रव्यमान। आपके पास एक गुण है द्रव्यमान, जिसके कारण पृथ्वी आपको अपनी तरफ़ खींचती है गुरुत्वाकर्षण बल से। दिमाग में एक सवाल आता है, पृथ्वी के पास ऐसा क्या है कि वो गुरुत्वाकर्षण बल लगाती है? आंसर फिर से वही है, द्रव्यमान। ऑब्वियस सी बात है कि पृथ्वी का द्रव्यमान ज़्यादा है तो वो ज़्यादा खींच सकती है, हमारा कम है, हम नहीं खींच सकते, इसलिए हम पृथ्वी को नहीं खींचते, पृथ्वी हमको खींच के रखती है। ये तो बेसिक बात है। पर अगर मैं यहाँ पे द्रव्यमान को परिभाषित करना चाहूँ तो उसकी परिभाषा क्या होगी? द्रव्यमान वस्तु का वो गुणधर्म है, वापस द्रव्यमान वस्तु का वो गुणधर्म है जिससे वो गुरुत्वाकर्षण बल को उत्पन्न भी कर सकता है, और यदि उत्पन्न है कहीं पे तो उसे अनुभव भी कर सकता है। पृथ्वी को हम भी गुरुत्वाकर्षण लगाने के लिए भी द्रव्यमान चाहिए और हमें पृथ्वी का गुरुत्वाकर्षण महसूस करने के लिए भी द्रव्यमान चाहिए। इसी प्रकार प्यारे बच्चों, वापस समझो, इसी प्रकार प्यारे बच्चों, आवेश किसी वस्तु का वो गुण है जिससे वो विद्युत और चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न कर सकता है, पहली बात। और कहीं पे अगर पहले से उत्पन्न है तो उसको अनुभव करने के लिए भी क्या चाहिए होगा? आपको आवेश चाहिए होगा। फटाफट डेफिनेशन नोट करेंगे, स्क्रीनशॉट लेंगे, फिर हम आगे बढ़ते हैं। हाँ जी, क्लियर है, आगे बढ़ सकते हैं। चलो, अब यहाँ तक हो गया तो मतलब मोटी मोटी बात, दो चीजें हैं, विद्युत क्षेत्र, दूसरा चुंबकीय क्षेत्र। ये दो ऐसी चीजें हैं, दो ऐसे क्षेत्र हैं जिनको उत्पन्न और अनुभव करने के लिए आवेश चाहिए होता है। डन, आगे बढ़ते हैं। आवेशों के प्रकार वगैरह अभी अपन बाद में बात करते हैं। अब मैं अपने हिसाब से आपको आवेश के बारे में सब कुछ बता दूँ, नोट करते रहो। फर्स्ट पॉइंट, आवेश के बारे में लोगों ने बहुत कुछ कहा, बहुत कुछ कहा। अब इतिहास में जाके बैठ के पढ़ने लगेंगे तो फिर आधा दिन तो उसी में निकल जाएगा। हटाओ, हम मॉडर्न डेफिनेशन पे आते हैं, आवेश की संकल्पना पे बात करते हैं, कंसेप्ट ऑफ चार्ज पे बात करते हैं। हेडिंग लगाएँगे बच्चों, आवेश की संकल्पना। यही, यहीं से सब कुछ स्टार्ट। आवेश की संकल्पना।
अब कंसेप्ट यह है कि आवेश की संकल्पना, जिसको हम इंग्लिश में बोलते हैं कंसेप्ट ऑफ़ चार्ज, वो संकल्पना इलेक्ट्रॉन के आधार पे दी जाती है। नोट करेंगे, आवेश की संकल्पना इलेक्ट्रॉन के आधार पर दी जाती है। अब इसका क्या मतलब है समझा देखो, केमिस्ट्री में आपने पढ़ा होगा सोडियम नाम का तत्व और क्लोरीन नाम का तत्व। सोडियम के पास आपको पता है 11 इलेक्ट्रॉन होते हैं और 11 ही प्रोटॉन होते हैं। अगर हम सोडियम की स्थिति को समझने की कोशिश करें तो 2,8,1 उसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास है। और अष्टक पूरा करने के लिए सोडियम की कोशिश ये होती है कि वो अपने बाह्यतम कोश के इलेक्ट्रॉन को बाहर निकाल दे। ये केमिस्ट्री में पढ़ाते हैं। तो अगर सोडियम अपने बाह्यतम कोश के इलेक्ट्रॉन को बाहर निकाल दे तो फिर जो सोडियम बनेगा उसमें इलेक्ट्रॉन कितने होंगे? एक इलेक्ट्रॉन निकल चुका है, 11 से हो गया 10, तो उसमें इलेक्ट्रॉन होंगे 10। प्रोटॉन कितने होंगे? प्रोटॉन पहले भी 11 थे, अभी भी 11 है। अब मुझे आप एक बात बताओ, कौन ज्यादा है? प्रोटॉन ज्यादा है। कितने से ज्यादा है? एक से ज्यादा है, तो इस पे आवेश आएगा प्लस वन। तो अभी अभी आपने क्या सीखा कि आपके वस्तु पर धनावेश आया। कौन सा आवेश आया बेटा? आपकी वस्तु पर धनावेश आया, जिसको हम धनावेश बोल सकते हैं या फिर इसको धनात्मक आवेश भी बोल सकते हैं। धनावेश आया, किस कारण आया समझो, इलेक्ट्रॉन के निकलने के कारण आया, इलेक्ट्रॉन के निकलने से आया। और अलग भाषा में बात करें, इलेक्ट्रॉन की कमी से आया। तो जो आपका धनावेश है वो कैसे आ रहा है? इलेक्ट्रॉन की कमी से। मतलब इलेक्ट्रॉन की कमी से धनावेश आता है। एक बात हमें समझ में आ गई। दूसरी बात समझते हैं। दूसरा बंदा है क्लोरीन, सत्रह उसके पास इलेक्ट्रॉन होते हैं, सत्रह ही उसके पास प्रोटॉन होते हैं। अगर इलेक्ट्रॉनिक विन्यास उसका देखें तो सत्रह के हिसाब से लिखेंगे दो कॉमा आठ कॉमा सात आएगा। अब उसकी मजबूरी यह है कि उसको इलेक्ट्रॉन ग्रहण करने पड़ेंगे अगर अपना अष्टक पूरा करना है तो। तो अब वो अपना अष्टक पूरा करने के लिए इलेक्ट्रॉन को ग्रहण करेगा। समझिएगा, अगर आपके क्लोरीन ने एक इलेक्ट्रॉन ग्रहण कर लिया ताकि ये सात से आठ हो जाए, केमिस्ट्री ऐसा बोलती है। तो अब जो क्लोरीन बना, उस क्लोरीन में इलेक्ट्रॉन कितने हैं? अट्ठारह। उस क्लोरीन में प्रोटॉन कितने हैं? प्रोटॉन तो नहीं बढ़ते, यहाँ भी सत्रह थे, अभी भी सत्रह। तो एक इलेक्ट्रॉन एक्स्ट्रा हो गया, इसलिए उस पर चार्ज माइनस का वन आएगा। एक इलेक्ट्रॉन एक्स्ट्रा हो गया, इसलिए उसके ऊपर चार्ज माइनस का वन आएगा। माइनस के वन को क्या बोलते हैं बताओ? माइनस के वन को क्या बोलते हैं? माइनस के वन को बोलते हैं ऋणावेश। तो ऋणावेश कब आता है? ऋणावेश तब आता है, या फिर आप चाहें तो इसको ऋणात्मक आवेश भी बोल सकते हैं। ऋणात्मक आवेश अर्थात ऋणावेश पता है कब आता है? इलेक्ट्रॉन को ग्रहण करने से आता है। अब जो बात यहाँ पे समझने की है सबसे इंपॉर्टेंट, वो पता है क्या है? चाहे वस्तु के ऊपर पॉजिटिव चार्ज आ रहा हो, चाहे वस्तु के ऊपर नेगेटिव चार्ज आ रहा हो, दोनों के दोनों ही किसके कारण आते हैं? इलेक्ट्रॉन के कारण आते हैं। इलेक्ट्रॉन के निकलने से धनावेश उत्पन्न हो रहा है और इलेक्ट्रॉन के आने से ऋणावेश उत्पन्न हो रहा है। मतलब आवेश की संकल्पना किसके आधार पर दी जाएगी? इलेक्ट्रॉन के आधार पर दी जाएगी, क्योंकि उसी की कमी से और उसी की वृद्धि से दोनों प्रकार के आवेश आ रहे हैं, प्लस और माइनस। बताओ, यहाँ तक का कंसेप्ट मक्खन है कि इलेक्ट्रॉन के आधार पे एग्जाम में सवाल पूछते हैं कि इलेक्ट्रॉन के आधार पे आवेश की संकल्पना क्यों दी जाती है। तो इलेक्ट्रॉन के आधार पे आवेश की संकल्पना इसलिए दी जाती है क्योंकि इलेक्ट्रॉन की कमी से ही धनावेश उत्पन्न होता है और इलेक्ट्रॉन की वृद्धि से ऋणावेश उत्पन्न होता है। दोनों के लिए ही इलेक्ट्रॉन जिम्मेदार है। मन में सवाल आता है इलेक्ट्रॉन ही क्यों, प्रोटॉन क्यों नहीं निकल सकता? मन में सवाल आता है यहाँ पे कि why not proton. अब इसके दो रीजन है, समझिएगा। अगर आपने थोड़ी बहुत केमिस्ट्री पढ़ी होगी बचपन में तो आपको पता होगा, एक होता है आपका नाभिक, जिसके अंदर दो लोग रहते हैं, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन, और नाभिक के चारों तरफ होता है कक्षाएँ, और उन कक्षाओं में कौन रहते हैं? इलेक्ट्रॉन।
एक वस्तु में देना है तो भी इलेक्ट्रॉन जाएगा, एक वस्तु से निकालना है तो भी इलेक्ट्रॉन जाएगा। प्रोटॉन क्यों नहीं जाता? समझिएगा, दो रीजन है उसके पीछे। Why not proton? उसके नीचे पीछे दो रीजन है। रीजन नंबर वन सुनिए, प्रोटॉन होता है नाभिक में, और प्रोटॉन न्यूट्रॉन प्रोटॉन प्रोटॉन के मध्य इस दुनिया का सबसे शक्तिशाली बल होता है नाभिकीय बल। तो प्रोटॉन जो है नाभिकीय बल से नाभिक में बंधा होता है। और नाभ, हर चीज कमेंट सेक्शन में लिखो कि प्रोटॉन इलेक्ट्रॉन की जगह नहीं जाता कहीं भी, प्रोटॉन के आधार पे आवेश की संकल्पना नहीं दी जाती, क्योंकि जो प्रोटॉन है वो नाभिक में बंधा होता है। किससे? प्रबल नाभिकीय बल से। निकल ही नहीं सकता बेचारा, बाहर ही नहीं जा सकता। दूसरी बात, रीजन नंबर टू, जो प्रोटॉन का द्रव्यमान है, द्रव्यमान वजन, वो इलेक्ट्रॉन के द्रव्यमान का 1837 गुना होता है। मतलब प्रोटॉन इलेक्ट्रॉन की तुलना में 1837 टाइम्स भारी होता है। जैसे मान लो ये भाई साहब हैं, इन भाई साहब का वजन 40 किलो है, और मान लो ये भाई साहब हैं, इन भाई साहब का वजन 80 किलो है। तो मैं ये बोलूंगा कि ये ए है और ये बी है ना, तो मैं ये बोलूंगा कि जो भाई साहब बी हैं उनका द्रव्यमान ए की तुलना में दुगना है, समझना दुगना है, ऐसा बोलूंगा मैं कि जो भाई साहब बी है उनका वजन ए की तुलना में दुगना है। अब आप देखो प्रोटॉन का वजन इलेक्ट्रॉन के वजन का इतना गुना है। अब आप अंदाजा लगा लो कि प्रोटॉन इलेक्ट्रॉन की तुलना में कितना ज्यादा भारी है, इसलिए फिर वो मूव नहीं करता, और इसलिए केवल और केवल कौन चलता है, केवल और केवल कौन चलता है, आपका इलेक्ट्रॉन चलता है। प्रोटॉन कभी भी मूव नहीं करते, और यही कारण है कि प्रोटॉन के आधार पे इलेक्ट्रॉन की संकल्पना नहीं दी जाती। क्लियर? आगे बढ़ सकते हैं, चलो मूव नेक्स्ट कंसेप्ट पे आगे बढ़ते हैं। दूसरा पॉइंट चार्ज के बारे में, सबसे इंपॉर्टेंट, ध्यान से सुनिएगा भी और समझिएगा भी। आवेश दो प्रकार के हो गए आपके पास। पहला हो गया धनात्मक आवेश, जिसको हम बोलते हैं पॉजिटिव चार्ज।
दूसरा हो गया ऋणात्मक आवेश, जिसको हम बोलते हैं नेगेटिव चार्ज, राइट। अब समझिएगा, धनात्मक आवेश जो है आपका, ऋणात्मक आवेश जो है, अगर आप एक प्लस के सामने दूसरा प्लस लेके आते हैं, एक माइनस के सामने आप दूसरा माइनस लेके आते हैं, तो इसको बोलते हैं एक जैसी जात के आवेशों को सामने लाना। इसको बोलते हैं सजातीय आवेश। एक ही जात के दोनों सजातीय आवेश। अब इसको और एग्जांपल समझाऊं, जैसे मान लो एक लड़के के सामने आपने दूसरे लड़के को लेके आ, एक लड़की के सामने आपने दूसरी लड़की को लेके आ, एक प्लस के सामने दूसरे माइनस को लेके आए, मतलब एक प्लस दूसरा माइनस, विजातीय। लड़का लड़की आमने सामने है, साथ में है, दोनों एक दूसरे से बात कर रहे हैं। अब ये तो दुनिया का सत्य है, इसको तो हम बदल नहीं सकते। तुम लोगों को ऐसे ही एग्जाम्पल से थोड़ा जल्दी समझ में आता है। एक लड़का एक लड़की के साथ बात करने में ज़्यादा कंफर्टेबल होता है या ज़्यादा इंटरेस्ट दिखाता है, सही बात है। लड़के का दूसरे लड़के के साथ कोई खास इंटरेस्ट नहीं है, एक लड़की का भी दूसरे लड़के के साथ कोई खास इंटरेस्ट नहीं है, ये ठीक है। तुम लोगों को ऐसे एग्जाम्पल्स थोड़ा ज़्यादा समझ में आता है क्या करें। तो वैसे ही अगर एक जैसे आवेश है, सजातीय आवेश, तो ये एक दूसरे से बाहर दूर भागते हैं, इनके बीच में होता है प्रतिकर्षण। सजातीय आवेश एक दूसरे को प्रतिकर्षित करते हैं। विजातीय आवेश प्लस माइनस एक दूसरे को आकर्षित करते हैं। हम्म, देखो कैसे मंद मंद मुस्कुरा रहे हैं, बहुत शाणे हो तुम लोग, जानता हूं मैं तुमको अच्छे से। चलो जी, तो समझ में आ गया, अच्छे से आ गया होगा ना कि विजातीय आवेश एक दूसरे को आकर्षित करेंगे, इसको बोलते हैं unlike charge attract each other और like charge repel each other. ठीक है, तीसरी बात, आवेश के ऐसा ही मात्रक के बारे में बहुत सारी बातें मैं करूंगा समय आने पे, पर अभी हम बहुत छोटा सा डिस्कशन करें। अगली क्लास में हम बहुत सारे मात्रकों के बारे में बात करेंगे। आज कंसेप्ट की क्लास है तो मैं फैक्ट को ज्यादा इंट्रोड्यूस नहीं कर रहा, आज हमारा पूरा फोकस कंसेप्ट पे ही है। आवेश का जो ऐसा ही मात्रक केवल अभी वो लिखवा रहा हूं मैं, ज्यादा बात नहीं कर रहा इसके बारे में। आवेश का ऐसा ही मात्रक होता है कूलाम, साइंटिस्ट का नेम है कूलम। और इसके बारे में अच्छा डिस्कशन ऐसा ही मात्रक के ऊपर मात्रक के ऊपर और बात अपन नेक्स्ट क्लास में अच्छे से कर लेंगे। चलो, अब आते हैं अपन चौथे पॉइंट पे। आवेश का या आवेशों का सदैव बीज गणितीय योग होता है। लिखते चलो हर एक पॉइंट। आवेशों का सदैव बीज गणितीय योग होता है। मतलब आवेशों को बिल्कुल वैसे ही जोड़ते हैं जैसे मैथमेटिक्स में प्लस माइनस जोड़ते हैं। यही रीजन है कि बेंजामिन फ्रैंकलिन ने आवेश के लिए प्लस और माइनस शब्द का प्रयोग किया। आप समझो थोड़ा फिजिक्स को, हम आवेश के लिए पॉजिटिव और नेगेटिव का यूज कर रहे हैं, तो जैसे प्लस और माइनस को हम मैथ्स में जोड़ते हैं ना, आवेश भी वैसे ही जुड़ता है। इसलिए कहा जाता है कि आवेशों का बीज गणितीय योग हम करते हैं। मतलब क्या है इसका एग्जाम्पल देता हूं, समझ में आ जाएगा एक ही बार। जैसे मान लो आपने एग्जाम्पल दिया, हम्म, प्लस के चार कुलाम को, आवेश का सिंबल जनरली क्यू यूज करते हैं हम। एक आवेश है प्लस का चार कुलाम, दूसरा आवेश है माइनस का दो कुलाम। आपको मैंने कहा दोनों को जोड़ के बताओ, तो ऐसा नहीं करना है चार और दो छह, नहीं, आवेशों को सदैव उनकी, इसका एक और मतलब है सिंपल भाषा में लिख देता हूं, आवेशों को सदैव उनके चिन्ह के साथ जोड़ा जाता है। आवेशों को सदैव उनके चिन्ह के साथ जोड़ते हैं। जोड़ो इनको, चार और दो छह नहीं करना है, चिन्ह के साथ जोड़ना है। प्लस का चार प्लस माइनस का दो, दो गुना, ठीक है बेटा। मान लो एक और एग्जांपल ले लो, स्टार्टिंग में पढ़ लो, आराम आराम से पढ़ो ताकि सबको समझ में आए। मान लो आपके पास एक आवेश है फोर कुलम, मान लो दूसरा आवेश है माइनस का छह कुलम, और आपको कहा जोड़ के बताओ, तो Q one plus Q two जब आप करोगे तो आपको इनका बीज गणितीय नंबर की तरह जोड़ना है, सिंपल, प्लस चार माइनस का छह, आंसर आएगा माइनस का दो गुना, बिल्कुल सही है। तो इस तरह से हमको आवेशों को क्या करना है, बीज गणितीय योग करना है। गुड, वेरी गुड, बहुत अच्छे, सही है, आगे बढ़े। चलो अब बहुत इंपॉर्टेंट चीज पढ़ने जा रहे हैं, बहुत इंपॉर्टेंट, ठीक है, नोट करो। आवेश संरक्षण का नियम।
काफ़ी काम आता है। आवेश संरक्षण का नियम क्या बोलता है पता है? आवेश संरक्षण का नियम ये बोलता है कि इसके लिए एक एग्जांपल लेते हैं, डायरेक्ट समझ में नहीं आएगा। आप लोगों ने NaCl का निर्माण पढ़ा होगा कि Na plus Cl minus से मिलकर के क्या बना रहा है? NaCl बना रहा है, ठीक है। चलो अब विलगित शब्द का मतलब समझ लो पहले। विलगित निकाय, जिसको हम इंग्लिश में बोलते हैं आइसोलेटेड सिस्टम। क्या मतलब है? अभी आपको मैं पढ़ा रहा हूं, आप मेरे से पढ़ रहे हो, कोई बाहर वाला आके हमको डिस्टर्ब नहीं कर रहा, तो हमारा एक सिस्टम बना हुआ है और उस सिस्टम को बाहर से कोई मतलब नहीं है, तो हमारा सिस्टम, हमारा निकाय विलगित निकाय कहलाएगा। उससे भी पहले हम बात करें कि निकाय क्या होता है, तो निकाय का मतलब होता है कि भाई पूरे ब्रह्मांड का वो हिस्सा जिससे तुम्हें मतलब है। अभी मुझे किससे मतलब है? मुझे दुनिया में किसी से मतलब है, अभी मुझे केवल आपसे मतलब है। आप मुझसे पढ़ रहे हो, मैं आपको पढ़ा रहा हूं, तो अभी हम दोनों को एक दूसरे से मतलब है, तो हम एक सिस्टम है। हम क्या है बेटा? हम एक सिस्टम है, हम एक निकाय है, और उस निकाय को बाहर से कोई डिस्टर्ब नहीं कर रहा, तो भैया जी हम एक विलगित निकाय। आराम से समझो, कोई जल्दी नहीं है। इस ब्रह्मांड का वो हिस्सा, अगेन, इस ब्रह्मांड का वो हिस्सा जिस हिस्से का तुम अध्ययन कर रहे हो या जिस हिस्से से तुम्हें मतलब है, वो निकाय है। उसके अलावा जो कुछ भी है बाहर वो सब परिवेश है। पढ़ाते हैं थर्मोडायनेमिक्स में इलेवेंथ क्लास में, कोई बात नहीं। अगर निकाय को बाहर से परिवेश बिल्कुल भी डिस्टर्ब नहीं कर रहा तो वो विलगित निकाय। इस कमरे में बैठ के मैं आपको पढ़ा रहा हूं तो ये कमरा मेरे लिए निकाय है, कमरे के बाहर जो कुछ भी है वो मेरे लिए परिवेश है। और कमरे के बाहर जो बैठे हुए मुझे परेशान नहीं कर रहे, उनको मुझसे कोई मतलब नहीं, मेरे को उनसे कोई मतलब नहीं है, तो मेरा निकाय विलगित निकाय कहलाए। ठीक है, तो मान लेते हैं ऐसा ही कोई विलगित निकाय है और उस विलगित निकाय में एक प्रक्रिया हो रही है। प्रक्रिया जहां पे Na plus और Cl minus मिलकर के NaCl बना रहे हैं। विलगित निकाय है और विलगित निकाय की एक प्रक्रिया हो रही है। उस प्रक्रिया में क्या हो रहा है? उस प्रक्रिया में Na plus और Cl minus मिलके NaCl बना रहे हैं और इस काम में बाहर से किसी का कोई भी हस्तक्षेप नहीं है और ये विलगित निकाय की एक प्रक्रिया है, प्रोसेस है, जिसमें एक Na एक Cl से मिलके NaCl बना रहा है।
अब अगर हम इस विलगित निकाय को देखें, अच्छे से देखेंगे, और इस विलगित निकाय में दो हिस्से करके समझें, एक प्रक्रिया के पूर्व, एक प्रक्रिया के पश्चात। प्रक्रिया के पूर्व हम कुछ चीजें चेक करते हैं, उन कुछ चीजों में क्या आता है समझिए। उन कुछ चीजों में आता है पहला, कुल धनात्मक आवेश, कि भाई कितना टोटल पॉजिटिव चार्ज है, चेक करो। प्रक्रिया के पूर्व मतलब इधर की बात, प्रक्रिया के पश्चात मतलब NaCl बन चुका है। तो प्रक्रिया के पूर्व का क्या मतलब है? एरो के इधर। प्रक्रिया के पश्चात का क्या मतलब है सर? एरो के इधर। क्लियर? कुल धनात्मक आवेश कितना है प्रक्रिया के पूर्व, चेक करो। प्रक्रिया के पूर्व केवल Na plus है, मतलब प्लस वन कुल पॉजिटिव चार्ज है। बताओ कमेंट करके। प्रक्रिया के बाद में क्या है? जब NaCl बनके तैयार है, क्या आपको कोई प्लस दिख रहा है इसके अंदर? नहीं, जीरो। सेकंड, कुल ऋणात्मक आवेश कितना है प्रक्रिया के पूर्व, बताओ चेक करके। प्रक्रिया के पूर्व कुल ऋणात्मक आवेश कितना है? प्रक्रिया के पूर्व कुल ऋणात्मक आवेश Cl के ऊपर माइनस है, माइनस का वन है। प्रक्रिया के पश्चात क्या कुल ऋणात्मक आवेश दिखाई दे रहा है? प्रक्रिया के पश्चात तो कोई नेगेटिव नहीं है, जीरो। कुल आवेशों की संख्या कितनी है प्रक्रिया के पूर्व? मुझे प्रक्रिया के पूर्व दो आवेश दिखाई दे रहे हैं, एक पॉजिटिव आवेश है, एक नेगेटिव आवेश है, अर्थात आवेशों की संख्या दो है। प्रक्रिया के पूर्व आवेशों की संख्या दो है। प्रक्रिया के पश्चात आवेशों की संख्या जीरो, कोई आवेश ही नहीं है, NaCl अकेला है। पहले दो आवेश है, आवेशों की काउंटिंग पूछ रहा है, कितने आवेश है? एक Na plus, एक Cl minus है, दो आवेश है, सिंपल।
चौथी बात, नेट आवेश कितना है? नेट आवेश का मतलब होता है कुल आवेश। इसको कैसे चेक करेंगे? प्रक्रिया के पहले दो आवेश हैं, एक तो है Na के ऊपर प्लस वन, एक है Cl के ऊपर माइनस वन। हमें कहा गया है नेट आवेश बताओ, दोनों को जोड़ देंगे, कितना आ रहा है? जीरो। प्रक्रिया के पश्चात NaCl है, उसके ऊपर कोई आवेश नहीं है, जीरो। जिस बच्चे को ये टेबल समझ में आ गई ना, वो आवेश संरक्षण के नियम को दिल से फील करता है। प्रक्रिया के पूर्व कुल धनात्मक आवेश अलग है, प्रक्रिया के पश्चात कुल धनात्मक आवेश अलग है। प्रक्रिया के पूर्व कुल ऋणात्मक आवेश अलग है, प्रक्रिया के पश्चात कुल ऋणात्मक आवेश अलग है। प्रक्रिया के पूर्व कुल आवेशों की संख्या अलग है, प्रक्रिया के पश्चात कुल आवेशों की संख्या अलग है। परंतु प्रक्रिया के पूर्व जितना नेट आवेश है, प्रक्रिया के पश्चात भी उतना ही नेट आवेश है। यही कहलाता है आवेश संरक्षण का नियम। क्या खास है आवेश संरक्षण का नियम? यह कहता है, आवेश संरक्षण का नियम यह कहता है कि किसी विलगित निकाय की प्रक्रिया में, आवेश संरक्षण का नियम यह कहता है किसी विलगित निकाय की प्रक्रिया में नेट आवेश कुल आवेश प्रक्रिया के पूर्व तथा प्रक्रिया के पश्चात बराबर होता है। यहां पे रिमार्क या नोट करने वाला पॉइंट यह है कि कुल धनात्मक आवेश, कुल ऋणात्मक आवेश और कुल आवेशों की संख्या ये बराबर हो भी सकती है और नहीं भी, ये बराबर हो भी सकती है और नहीं भी। देख लो ना, यहाँ कुल धनात्मक आवेश अलग अलग है, ये अलग अलग, ये अलग अलग है। जो चीज कंपलसरी बराबर है वो ये है। तो सर इस बात को सीधा सीधा ही बता देते, इतना घुमा करके बताने की क्या जरूरत है? इस बात को एकदम सीधा सीधा ही बता देते हैं, सीधा सीधा ही बता देते सर, इतना घुमा के क्यों बताया आपने? सोच रहे हो क्या ऐसा? तो इसको घुमा करके इसलिए बताया क्योंकि एग्जाम में प्रश्न आता है, सत्य और असत्य बताइए, और वहां स्टेटमेंट लिखा हुआ है कि विलगित निकाय की प्रक्रिया में कुल धनात्मक आवेश संरक्षित रहता है। क्या ये सही है? नहीं, क्योंकि यहां तो अलग अलग है। कुल ऋणात्मक आवेश संरक्षित रहता है, सही है? नहीं, बड़ा अलग अलग हो सकता है। कुल आवेशों की संख्या बराबर होती है? नहीं, वो भी अलग अलग हो सकती है। क्या चीज बराबर होना जरूरी है? नेट आवेश, कुल आवेश। इसलिए फिजिक्स को सही तरीके से पढ़ना बहुत जरूरी है। बताएं, मजा आ गया? मजा आया इस कंसेप्ट में? मजा आया तो फिर कमेंट करो, कमेंट करके बताओ कैसा लगा। अब इस पे बेस्ड क्वेश्चंस कर लेते हैं थोड़े बहुत।
क्वेश्चन ये है कि आपके पास ए और बी दो वस्तुएँ हैं। स्क्रीनशॉट लेना, ले लो इसका। स्क्रीनशॉट लेना, ले लो। एप्लीकेशन डेफिनेशन वगैरह पीपीटी में बनी हुई है, स्लाइड्स में लास्ट में दिखा दूँगा मैं आपको। अभी पूरा फोकस कंसेप्ट पे करो। ओहो, क्या बात है, मज़ा आ गया। मज़ा ही तो चाहिए भाई, आप लोग खुश हो तो हम भी खुश हैं। चलिए, दो वस्तुएँ ए और बी। ए के ऊपर आवेश है प्लस का तीन कुलम, बी के ऊपर आवेश है माइनस का फोर कुलम। विलगित निकाय की प्रक्रिया के पूर्व। विलगित निकाय में कोई ऐसी प्रक्रिया होती है जिसके बाद बी पर जो आवेश है वो हो जाता है प्लस का चार कुलम। तो अब ये बताइए ए पर कितना आवेश होगा? वापस देखें एक बार। ए और बी आपके पास दो वस्तुएँ हैं। ए के ऊपर आवेश है प्लस का तीन कुलम, बी के ऊपर आवेश है माइनस का फोर कुलम। बी के ऊपर विलगित निकाय की कोई प्रक्रिया होती है, उस प्रक्रिया के पश्चात बी पर आवेश प्लस का चार कुलाम हो जाता है। ए के ऊपर आवेश बताइए, और ये आपका पूरे सेशन का सबसे पहला टॉपिक रिलेटेड क्वेश्चन है। मैंने कहा था ना कि इस सेशन में बहुत कुछ नया होगा, अब इस सेशन में टॉपिक के साथ साथ क्वेश्चंस चलेंगे, और जिन बच्चों ने बैच ज्वाइन कर लिया होगा उन बच्चों की क्लासेस अलग चलेंगी, जिन्होंने यूट्यूब पे पढ़ रहे हैं उनकी क्लासेस अलग चलेंगी, सब कुछ सेपरेट चलेगा, हर जगह अपने अपने बेनिफिट्स हैं। तो जिसने बैच ज्वाइन नहीं किया, जितना जल्दी हो सके आप बैच ज्वाइन कर लें, बेटर रहेगा। अब काफी बच्चों का आंसर गलत है, काफी बच्चों का आंसर सही है, पर मुझे अब एक्चुअल में लग रहा है कि भाई जिन बच्चों ने कंसेप्ट को पकड़ा है वही सही जवाब दे पा रहे हैं, बाकी बच्चे काफी हद तक गलत जवाब दे रहे हैं। देखो इधर फिर से आ जाओ एक बार, प्रक्रिया के पूर्व और प्रक्रिया के पश्चात कौन सी चीज बराबर होती है? नेट आवेश। इस बात को समझ लो, ये तो क्वेश्चन नहीं होंगे आपसे अच्छे से। कुल धनात्मक आवेश बराबर हो भी सकता है नहीं भी, बराबर हो भी सकता है नहीं भी, बराबर हो भी सकता है नहीं भी। कौन सी चीज है जो बराबर है एग्जैक्टली? नेट आवेश। मतलब अगर ये भी यहां पे एक विलगित निकाय की प्रक्रिया ऐसा क्वेश्चन कह रहा है, तो वहां पे जो आपका नेट आवेश है प्रक्रिया के पूर्व वो बराबर होना चाहिए जो आपका नेट आवेश है प्रक्रिया के पश्चात। सही है कि नहीं है? यही कहता है ना, ये आपका क्वेश्चन ने क्या रखा है कि ये आपका विलगित निकाय है, तो विलगित निकाय है तो आवेश संरक्षण का नियम लगेगा। अगर क्वेश्चन बोलता है कि ये विलगित निकाय है तो आवेश संरक्षण का नियम लगेगा। और आवेश संरक्षण का नियम क्या बोलता है? आवेश संरक्षण के नियम से क्या होता है? नेट आवेश पूर्व बराबर नेट आवेश पश्चात। तो नेट आवेश पूर्व कितना है? प्लस का तीन माइनस का फोर, तो आपको बीज गणितीय योग करना पड़ेगा। ये बराबर होगा नेट आवेश बाद के। बाद का नेट आवेश कैसे निकालोगे? मान लो इसका x है तो x plus four. अब यहाँ से जब आप सॉल्व करोगे तो यहाँ से आपका x निकल के आएगा माइनस का फाइव, मतलब इसके ऊपर कितना आवेश है? माइनस का पाँच कूलाम। और अगर कोई बच्चा कहे मैं तो जेई की तैयारी कर रहा हूँ, मुझे इतने लंबे प्रोसेस की जरूरत नहीं है, मुझे शॉर्ट में बताओ डायरेक्ट कैसे करेंगे, तो दिमाग लगाओ ना। प्रक्रिया के पूर्व नेट आवेश कितना है? माइनस का फोर प्लस का थ्री, कितना आवेश आ रहा है? माइनस का वन कूलाम, राइट। प्रक्रिया के पूर्व नेट आवेश कितना है? माइनस का वन कूलाम। तो प्रक्रिया के पश्चात भी कितना होना चाहिए? माइनस का वन कूलाम। इन दोनों को जोड़ने से क्या आना चाहिए? माइनस वन। प्लस के चार में मैं ऐसा क्या जोड़ूं कि माइनस का वन आए? ऑब्वियस सी बात है माइनस का पाँच, ताकि माइनस का वन आ सके। तो माइनस का पाँच आपका आंसर हो गया। डायरेक्ट भी कर सकते थे। वापस भाई प्रक्रिया के पर, प, पूर्व अपन को दिख रहा है कि नेट आवेश माइनस वन है, तो प्रक्रिया के पश्चात भी नेट आवेश माइनस वन होना चाहिए। माइनस वन कैसे लेके आओगे? इसमें क्या जोड़े माइनस वन आ जाए? माइनस का पाँच, सिंपल। इतना तो आना चाहिए भाई, राइट। <laughs> बढ़िया, बहुत अच्छे। अब एक क्वेश्चन और देना, वो सही से कर देना, ठीक है। इसको कॉपी कर लो फटाफट, ठीक है, स्क्रीनशॉट फास्ट। चलो अब इसको करो, सेकंड क्वेश्चन। कि आपके पास एक शेल है, इस शेल के ऊपर टोटल आवेश था प्लस का पाँच गुना। अब इसमें कुछ प्रक्रिया हुई और उस प्रक्रिया के पश्चात हमको ये पता चला कि इसके जो बाहरी क्षेत्र है उस पर आवेश है माइनस का टू कुलाम। ठीक है, हमसे पूछा जा रहा है अंदर वाले क्षेत्र पर आवेश कितना होगा, क्यू इनसाइड कितना। वापस से क्वेश्चन ये कह रहा है विलगित निकाय की कोई प्रक्रिया होती है, हमें नहीं पता अभी कौन सी प्रक्रिया हुई, हमें उससे मतलब भी नहीं है। विलगित निकाय की कोई प्रक्रिया होती है, नेट आवेश शेल के ऊपर पाँच कुलाम था, थोड़ी देर बाद बाहर वाले पोर्शन पे मतलब क्यू आउटसाइड जो है, इतनी इंग्लिश चल सकती है ना, outside inside, Q outside minus का दो है, अंदर आवेश कितना होगा। हर एक बच्चा इसका ओरली जवाब दे सकता है, जल्दी करो फटाफट बताओ कितना होगा। हाँ अब आया ना लाइन पे, अब लग रहा है कि तुम एक्चुअल में कोई चीज पढ़ रहे हो, अब लग रहा है सच में। गुड, वेरी गुड। मतलब क्यों विलगित निकाय की प्रक्रिया है, आवेश संरक्षण का नियम क्या बोलता है, जितना पहले था बाद में भी नेट आवेश उसके बराबर होगा, तो Q inside plus Q outside बराबर पाँच कुलाम बराबर, पूरा सॉल्व करना चाहो तो कर सकते हो, क्यू इनसाइड तो आपको निकलना है, प्लस का माइनस का दो, तो क्यू इनसाइड बराबर सेवन कुलाम। बोर्ड में आता है तो ऐसे करोगे, और बोर्ड में नहीं आ रहा डायरेक्ट करना है तो सिंपल है, माइनस टू में क्या जोड़ूं कि प्लस का पाँच आ जाए, तो माइनस दो में क्या जोड़ें कि प्लस का पाँच आए, ऑब्वियसली बात है सात जोड़ेंगे तभी प्लस का पाँच आएगा, तो डायरेक्ट आंसर दे सकते हो सात कुलाम। और अच्छी बात है कि आप में से अधिकतम का आंसर जो है वो सात कुलाम ही है। आगे बढ़े, अब हम चार्ज के बारे में और बात करते हैं, चार्ज की और प्रॉपर्टीज पढ़ते हैं। नंबर छह, फिर हम थोड़ा बहुत थ्योरी देख लेंगे। आवेश अचर है, इनवेरिएंट। अब इसका क्या मतलब है बताते हैं। देखो एक वस्तु है, उस वस्तु का द्रव्यमान m है, उसका आवेश q है, राइट। अभी इस वस्तु को अगर अपन बहुत तेज स्पीड से चलाना शुरू कर दें, मतलब इस वस्तु का जो वेग है, मतलब ये v वेग से चल रही है, और इस वस्तु का जो वेग है वो लगभग बराबर है प्रकाश की चाल के। पता है प्रकाश की चाल कितनी होती है? तीन इंटू दस की घात आठ मीटर पर सेकेंड। तो यदि एक वस्तु रुकी हुई है और उसका द्रव्यमान m है और आवेश q है, अब अगर वो वस्तु चलेगी और प्रकाश की चाल से चलेगी तो उसका द्रव्यमान होगा m डैश, और m m डैश के बराबर नहीं होगा। अर्थात बहुत चौंकाने वाली बात है ना, यदि एक वस्तु प्रकाश की चाल के बराबर चले तो उसका द्रव्यमान बदल जाता है, चेंज हो जाता है। अब ऐसा क्यों होता है उसके लिए तो आपको बहुत ज्यादा फिजिक्स पढ़ने की जरूरत है, बट अभी हम इतनी बात नहीं करेंगे। अभी हम कंसेप्ट पे फोकस कर रहे हैं, है ना, कंसेप्ट पे फोकस कर रहे हैं कि भैया जी द्रव्यमान जो है वो वेग के साथ में बदलता है। आवेश, वस्तु का जो आवेश है चाहे वो किसी भी स्पीड चले, आपके काम की बात यही है, वस्तु का आवेश चाहे वो किसी भी स्पीड चले Q का Q ही बना रहेगा। आवेश वस्तु के वेग पर डिपेंड नहीं करता, आवेश वस्तु के वेग पर डिपेंड नहीं करता। ठीक है, ये इसकी गुणधर्म है, ये इसकी प्रॉपर्टी है। अब अपन एक काम करते हैं, इसको एक और तरीके से समझते हैं। एग्जाम में अलग टाइप में पूछ सकते हैं, इसी सेम कंसेप्ट को मैं एक अलग तरीके से आपके सामने रखता हूं। मान लो आपके पास एक वस्तु है, इसका द्रव्यमान m है, इसका आवेश q है। इस वस्तु को दो लोग चेक कर रहे हैं, एक इसको देख रहा है प्रेक्षक वन, ठीक है, जो रुका हुआ है। ये एक वस्तु है, इस वस्तु को ऑब्जर्व, जिसका द्रव्यमान m है, आवेश q है, इसको ऑब्जर्व कौन कर रहा है? एक प्रेक्षक। प्रेक्षक का मतलब होता है ऑब्जर्वर। थोड़ा सा इस साल एडवांस चलूंगा, आपको मैंने पहले बताया था, तो हम कंसेप्ट को थोड़ा सा एडवांस करके समझेंगे। तो प्रेक्षक वन देख रहा है, जो रुका हुआ है वो इसको देख रहा है। एक प्रेक्षक दो है जो खुद प्रकाश की चाल से चल रहा है लगभग, और वो उसको देख रहा है। अब आपने अगर इलेवेंथ क्लास में रिलेटिव वेलोसिटी पढ़ी होगी तो आपको पता होगा, अगर ये चल रहा है तो इसके सापेक्ष ये भी चल रहा है।
एक तरह से। तो इस एग्जांपल मैंने आपको सीधा सीधा बता दिया कि अगर आपका आवेश आपकी वस्तु वी वेग से चले तो आवेश वही रहता है, द्रव्यमान बदल जाता है। सेम चीज़ को थोड़ा सा अलग अंदाज में समझा रहा हूँ कि वस्तु अपनी जगह पे फिक्स है, अगर एक प्रेक्षक रुका हुआ उसको देखता है तो वो बताएगा कि द्रव्यमान m है और आवेश q है। सही है? और अगर एक प्रेक्षक जो खुद प्रकाश की चाल चल रहा है, अगर उससे पूछोगे, बताओ तो वो बताएगा द्रव्यमान m dash है और m m dash के बराबर नहीं होगा। परंतु ये वाला प्रेक्षक भी आवेश को Q का Q ही बताएगा। मतलब आवेश जो है वो इस बात पर निर्भर नहीं करता कि वेग कितना है, आवेश अपने आप में इनवेरिएंट है, आवेश अपने आप में अचल है। तो एग्ज़ाम में क्वेश्चन ऐसे भी पूछ सकते हैं आपसे, एग्ज़ाम में ऐसे भी क्वेश्चन पूछ सकते हैं, थोड़ा और घुमा सकते हैं इसको कि मान लो ये वस्तु है, इसकी लंबाई L है, आवेश Q है, द्रव्यमान M है। अब बताओ प्रेक्षक वन ने, अब ऐसे बता सकते हो उसको, प्रेक्षक वन, प्रेक्षक टू, बीच में लाइन खींच दी। अब आपसे पूछा बताओ द्रव्यमान को कौन कितना बता रहा है, तो प्रेक्षक वन ने कहा द्रव्यमान इसी वस्तु का m है, प्रेक्षक टू बोलेगा नहीं m dash है और m m dash के बराबर नहीं हो। आ सकता है एग्जाम में। दूसरा, लंबाई कितनी बताई, लंबाई दोनों सेम बता रहे हैं, पहले वाला प्रेक्षक भी एल बता रहा है, दूसरा वाला भी एल बता रहा है, दोनों के हिसाब से लंबाई में किसी प्रकार का कोई परिवर्तन नहीं है, ऐसा आपको लगता है, ऐसा आपको लगता है। लंबाई भी दोनों की अलग अलग होगी। बहुत इंटरेस्टिंग फिजिक्स है ये, और यहाँ मैं आपको ये नहीं समझा सकता क्योंकि ये रिलेटिव का पार्ट है, आइंस्टाइन क्वांटम फिजिक्स का पार्ट है, बट दोनों प्रेक्षक जो है इसकी लंबाई अलग अलग बताएँगे। तीसरा समय, अगर इसके हिसाब से पूछें कि टाइम, तो ये अलग टाइम बताएगा और ये अलग टाइम बताएगा, दोनों टाइम भी अलग अलग बताएँगे। पर अगर दोनों से आवेश पूछोगे तो आवेश दोनों सेम बताएँगे। यही समझने वाली बात है कि दोनों के दोनों प्रेक्षक जो है वो आवेश सेम बताएँगे, बाकी द्रव्यमान, समय, लंबाई तीनों अलग-अलग बताएँगे। और ये तीन चीजें अभी आपको समझ में नहीं आएँगी क्योंकि ये तीनों चीजों के लिए आपको थोड़ी सी हायर फिजिक्स पढ़नी पड़ेगी।
मेरा उद्देश्य इस टॉपिक को पढ़ाने का केवल इतना था कि आप ये समझ जाओ कि आवेश इनवेरिएंट होता है, आवेश अचल होता है, आवेश नहीं बदलता, आवेश सेम होता है। ठीक है, मजा आ गया यहाँ तक? अच्छा लगा ये एग्जाम्पल? देखो ये तो बहुत बेसिक है, ये थोड़ी सी आम जिंदगी है, ठीक है, आम जिंदगी में हम ऐसा समझते हैं, और ये वाली आपकी मेंटोस जिंदगी है। इसमें सेम टॉपिक को आपने थोड़ा सा अच्छे एग्जाम्पल समझा। डन? बता दो भैया यहाँ तक समझ में आ गया हो तो आगे बढ़े, कोई दिक्कत परेशानी नहीं है, बढ़ जाए आगे। चलो एक अलग पॉइंट समझते हैं। अच्छा पॉइंट है ये भी काफ़ी। नंबर कौन चल रहा है? छः पॉइंट हो चुके हैं, सातवें पॉइंट अभी दो दिन यही चलेगा, सातवां पॉइंट। देखो अगर एक आवेश, ये बहुत काम का पॉइंट है, अगर एक आवेश रुका हुआ है तो वो केवल विद्युत क्षेत्र उत्पन्न करता है, जिसके बारे में आप इस चैप्टर में आगे पढ़ोगे। अभी केवल सुन लो। अगर एक आवेश एक समान वेग से चलता है, फिक्स वेग से, मतलब पाँच मीटर पर सेकंड चल रहा है तो केवल पाँच मीटर पर सेकंड चल रहा है, दस मीटर पर सेकंड चल रहा है केवल दस मीटर पर सेकंड चल रहा है, मतलब उसमें त्वरण शून्य है, त्वरण है ही नहीं, वेग में परिवर्तन है ही नहीं, तो वो दो चीजें उत्पन्न करता है, विद्युत क्षेत्र और साथ में चुंबकीय क्षेत्र। ये नोट करके रखना, ये बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट वाला पॉइंट है। अब अगर एक आवेश एक समान वेग से नहीं चलता है, मतलब उसमें त्वरण जीरो नहीं हो, त्वरण हो, उसका वेग बदले, तो फिर वो विद्युत क्षेत्र भी उत्पन्न करता है, चुंबकीय क्षेत्र भी उत्पन्न करता है और विकिरण भी उत्पन्न करता है, रेडिएशन भी उत्पन्न करता है, और उसी को हम कहते हैं विद्युत चुंबकीय तरंग। तो जब एक आवेश को हम त्वरित करते हैं तो उससे बनता है विद्युत चुंबकीय तरंग। और आपको जानकर के बेहद खुशी होगी कि प्रकाश भी अपने आप में एक विद्युत चुंबकीय तरंग है। मतलब अंदर जाके देखें तो प्रकाश की उत्पत्ति कैसे हुई? आवेश के त्वरण से, आवेश के फिक्स स्पीड के नहीं चलने से एक विद्युत चुंबकीय तरंग बनती है और प्रकाश उसका एक एग्जाम्पल है। हमारे आसपास x ray, gamma ray, ultraviolet, जिनसे हम माइक्रोवेव ओवन वाली वेव, रेडियो वेव, ये सब क्या है? विद्युत चुंबकीय तरंग है। ये सब कैसे बनती है? आवेश के त्वरित होने से। और ये आपकी फर्स्ट बुक का लास्ट चैप्टर है। आवेश का रुका होना ये चैप्टर नंबर वन और चैप्टर नंबर टू है। आवेश का चलना chapter number three, four, five, six, seven, आवेश चल ही रहा होगा। और आवेश से त्वरित होना चैप्टर नंबर एट है और इस प्रकार आपकी पूरी फ़र्स्ट बुक खत्म होगी। इसलिए मैंने कहा था कि आवेश अपने आप में आपकी पूरी फ़र्स्ट बुक को कवर करके रखता है। ठीक है? ये कहानी है। समझ में आया यहाँ तक? उम्मीद करते हैं आपको समझ में आया होगा। तो बस अभी तो मैंने शुरुआत की है, बहुत ज़्यादा कुछ नहीं पढ़ाया और थोड़ा बहुत पीपीटी की तरफ़ नज़र कर लेते हैं। आवेश के प्रकार, दो प्रकार का आवेश होता है। धनात्मक आवेश जब प्रोटॉन इलेक्ट्रॉन की तुलना में कम है, ऋणात्मक आवेश जब प्रोटॉन इलेक्ट्रॉन की तुलना में ज़्यादा है। ऐसा ही मात्रा के बारे में बात कल हम और अच्छे से करेंगे। उसके बाद बहुत सी चीज़ें हैं डिस्कस करने को, बट अभी उतना समय है नहीं, तो जो है वो देख लो। आवेश एक अदिश राशि है, आवेश का स्थानांतरण किया जा सकता है, जिसके बारे में हम कल और बात करेंगे। वैसे ठीक है, पीपीटी को हम कल ही डिस्कस करेंगे क्योंकि आज बहुत सारे पॉइंट्स हैं जो आपको मैं बताए हैं और आज हमने बिना पीपीटी के पढ़ा है। कल हम पीपीटी के साथ में या नेक्स्ट क्लास जब भी होगी हम एक बार ये देख लेंगे कि एग्जाम में आए तो लिखना कैसे है। बाकी इस साल आपको बहुत मज़ा आने वाला है, इस बात को मैं सुनिश्चित करूंगा कि आप कंसेप्ट को अच्छे से सीखें और एक बात का ध्यान हमेशा रखें कि चीज़ें तब समझ में बेहतर आएंगी जब आप अपनी तरफ से एफर्ट्स लगाओगे। अगर आपने अभी तक भी बैच ज्वाइन नहीं किया तो बैच ज्वाइन कर लो, क्योंकि बैच ज्वाइन करने से ही आपको चीज़ें आराम से ज़्यादा अमाउंट में, कंसेप्ट्स और ज़्यादा, क्वेश्चंस और ज़्यादा, डीपीपीज, टेस्ट, ये सब कुछ मिलेगा। अगर आप आईआईटी जेईई की तैयारी कर रहे हैं तो आशा बैच आपके लिए परफेक्ट है इस साल। आप आशा बैच को ज्वाइन कीजिए ताकि आप 2023 के आईआईटी जेईई को टारगेट कर सकें। यूट्यूब की क्लासेस अलग चलेंगी, एप्लीकेशन की क्लासेस अलग चल रही हैं। ऑब्वियस सी बात है, एप्लीकेशन में और एक्स्ट्रा ऐसे फीचर्स हैं जो यूट्यूब पे नहीं है, इसलिए आपका बैच ज्वाइन करना और भी ज़रूरी हो जाता है। ठीक है, तो मिलेंगे आपसे अगली क्लास में। टाइम टेबल वगैरह आपको यूट्यूब पे कम्युनिटी पोस्ट में मिल जाएगा क्लास का, टेलीग्राम के ऊपर भी आपको सूचना मिल जाएगी और अगर आपने एप्लीकेशन इंस्टॉल कर रखी है तो वहाँ भी आपको क्लास का नोटिफिकेशन आ जाएगा। बैच ज्वाइन करना है, डिस्क्रिप्शन के अंदर नंबर है, उन नंबर पे कॉल करके आप अपना बैच जल्द से जल्द ज्वाइन कर सकते हैं। मिलेंगे अगली क्लास में। बाय जय हिंद, टेक केयर, ध्यान रखो, खुश रहो, मस्त पढ़ाई करते रहो। आज का होमवर्क है, कमेंट सेक्शन में आपको लिखना है कि आज आपने कौन कौन से पॉइंट सीखे और कमेंट सेक्शन में आपको जरूर बताना है कि आज की पहली क्लास आपको कैसी लगी। बाय बाय, जय हिंद, टेक केयर, ध्यान रखिए, खुश रहिए, मस्त रहिए, पढ़ाई करते रहिए। जय हिंद।